हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। SSC MTS 2020 tier one examination जो कराया गया था आपका अक्टूबर और नवंबर के बीच में, उसका फाइनली टीयर वन का रिजल्ट आउट कर दिया गया है। ठीक है, टेलीग्राम चैनल पर रिजल्ट आते ही मैंने अपडेट दे दिया था, जिससे कि आपको बिल्कुल भी वेट ना करना पड़े। और ये वीडियो बनाने में आधा पौन घंटा मुझे वेट करना पड़ गया, क्योंकि मैं थोड़ा एनालिसिस कर रहा था, मैं ये देख रहा था कि किस स्टेट की कितनी कितनी कट ऑफ गई है और उसे एक प्रेजेंटेबल फॉर्म में आपके रिजल्ट को कन्वर्ट कर रहा था, जिससे कि आपको समझ आए कि कौन से स्टेट की इस बार मैक्सिमम कट ऑफ गई है, कौन सी की मिनिमम गई है। और इसमें सबसे ज़्यादा रोल जो होता है कट ऑफ में वो वैकेंसीज का होता है कि इस स्टेट में कितनी वैकेंसीज हैं। ठीक है, और इस बार हमने ओवरऑल देखा ही था, जो वैकेंसीज आई थी SSC MTS examination की वो कंपेरेटिवली काफ़ी ज़्यादा कम थी पिछले साल के कंपेरिजन में। तो जो लोग टीयर वन की आ, को क्लियर कर पा रहे हैं कट ऑफ को, वो पिछले साल से आधे से भी कम है। ठीक है, तो वैकेंसीज से डायरेक्ट रिलेशन होता है कि कितने कैंडिडेट्स टीयर वन को क्वालिफाई करेंगे। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे, तो सबसे पहले टोटल कैंडिडेट जो क्वालिफाई कर पाए हैं टीयर वन को, वो है हमारे पास forty four thousand six eighty candidates. ठीक है, category wise आप देख सकते हैं किस कैटेगरी से कितने कितने लोगों ने एग्जाम को क्लियर किया। अगर अनरिजर्व कैटेगरी की बात करता हूँ, इसमें eighteen thousand four eighty candidates है, लेकिन ये सारे अनरिजर्व कैटेगरी के नहीं है। इसमें two three nine eight E W S category के कैंडिडेट्स, एस सी कैटेगरी के इतने, एस टी कैटेगरी के इतने, इतने सभी कैंडिडेट्स भी शामिल हैं। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? तो यहाँ पे ये सारे कैंडिडेट्स भी ओबीसी कैटेगरी के seven six two five candidates इसमें इंक्लूडेड है ऑलरेडी। ठीक है, तो यहाँ पे ओवरऑल इतने कैंडिडेट्स हमारे सिलेक्ट हुए हैं, four four six eight zero. अगर मैं बात करूँ फाइनल आंसर की भी आपकी चौदह तारीख को अपलोड की जाएगी, और जो आप मार्क्स देख पाएंगे कि नॉर्मलाइजेशन में कितने मार्क्स बढ़े हैं या घटे हैं, वो आपको फोर्टीन मार्च को ही पता चलेगा। ठीक है, तो फोर्टीन मार्च को हम फिर एनालिसिस कर लेंगे उसके बाद कि किस तरह से नॉर्मलाइजेशन हुआ, जो हमने नॉर्मलाइजेशन प्रेडिक्ट किया था वो कैसे कराया। और अगर मैं कट ऑफ की बात करता हूँ तो आप यहाँ पे कट ऑफ भी देख सकते हैं। सबसे पहला काम आपका होना चाहिए, अगर आपने एग्जाम दिया था, आपके मार्क्स कितने भी बने, आप लिस्ट में नाम चेक करें कि आपका लिस्ट में नाम है या नहीं। टेलीग्राम चैनल पे मैंने ऑलरेडी लिस्ट अपलोड कर दी है, इस लिस्ट में अपने रोल नंबर से अपना नाम आपको चेक करना होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का चैनल का लिंक है, वहां से आप ये लिस्ट देख सकते हैं। ठीक है, वहां पर राइटअप भी मिल जाएगा जो ऑफिशियल रिजल्ट आया है। अब मैं आपको कट ऑफ दिखाने वाला हूँ कि कट ऑफ कैसी गई है। अगर हम देखेंगे अट्ठारह से पच्चीस एज ग्रुप में, तो जो कट ऑफ गई है बिहार रीजन की मैक्सिमम गई है, that is ninety three point zero six. अगर मैं चंडीगढ़ की बात करूं, उसके बाद सेकंड नंबर पे चंडीगढ़, ये मैंने इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर दिया और category wise अरेंज कर दिया है। ठीक है, ऑफिशियल रिजल्ट में तो बड़ा अजीब तरीके से दिया होता है, जो कि समझना थोड़ा मुश्किल होता है। मतलब आप अपने रीजन का देख सकते हो, लेकिन बाकी रीजन की कट ऑफ से अगर कंपेयर करना है तो वो बहुत मुश्किल काम हो जाता है वहाँ पे। तो यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी का अट्ठारह से पच्चीस एज ग्रुप में सारी कट ऑफ आप देख सकते हैं। जो मिनिमम कट ऑफ गई है वो कर्नाटका की गई है, और जो मैक्सिमम कट ऑफ है बिहार की। अगर मैं दिल्ली की बात करता हूँ, दिल्ली की कट ऑफ आपकी सेवेंटी सिक्स मार्क्स है, छत्तीसगढ़ की आपकी कट ऑफ सेवेंटी सेवन मार्क्स है। ठीक है, हरियाणा की अगर आप कट ऑफ देखते हैं तो यहाँ पे seventy eight point two five marks है। अभी ये टीयर वन की कट ऑफ है, जब फाइनल कट ऑफ आएगी इसमें काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को मिलेंगे। ठीक है, इसमें काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे होने वाले हैं। कट ऑफ मार्क्स तो इंक्रीज ऑब्वियसली करेंगे ही करेंगे, क्योंकि अभी हमने देखा कि टोटल कैंडिडेट्स कितने क्वालिफाई हुए हैं, forty four thousand six eighty. अभी कोई भी और एग्जाम ऐसा एग्जाम नहीं बचा जिसके मार्क्स जुड़ने हैं। ठीक है, अगर दो कैंडिडेट्स के सेम मार्क्स आते हैं तो टीयर टू में जो ज़्यादा स्कोर करेगा उसे मेरिट में इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। अगर दो कैंडिडेट सेम स्कोर करते हैं टीयर वन में, बाकी जो मेरिट निकलनी है बेसिकली वो टीयर वन के मार्क्स के हिसाब से निकलती है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ आगे, तो जो टोटल वैकेंसीज है हमारे पास वो four three thirty eight hundred कुछ है अभी तक SSC के पास, उसी हिसाब से ये कट ऑफ निकाली गई है। जैसे कि हमने इनकम टैक्स के डिपार्टमेंट में आरटीआई लगा के पता करा था, वहाँ पे काफ़ी सारी अट्ठाईस सौ कुछ वैकेंसीज दिखा रहा था mts की, तो मे बी वो अगले टाइम में ऐड होंगी, तो उसके बाद जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो उसी हिसाब से बनेगा। लेकिन जो ये जो कट ऑफ निकाली गई है ये थ्री एट जीरो जीरो कुछ जो हमारी वैकेंसीज थी उसके हिसाब से बनाई गई है। अभी पूरी वैकेंसीज भी देख लेंगे और क्या बढ़ सकती हैं वो भी देख लेंगे, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी की सारी कट ऑफ आप देख सकते हैं किस किस रीजन से कितनी कितनी गई है। अच्छा, कुछ लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन होती है कि ये डेट ऑफ बर्थ किस चीज़ की दे रखी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, मान लो दो कैंडिडेट्स हैं जिनके बिल्कुल सेम नंबर है ninety three point zero six zero five three, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होता है कि जो कैंडिडेट बड़ा होता है एज में उसे प्रायोरिटी दी जाती है। तो यहाँ पे उसकी डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है। जो लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट होगा ना बिहार कैटेगरी से जो कट ऑफ को क्लियर कर रहा है बिहार की, ठीक है, उसकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे ये लिखी हुई है कि 25 अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे में उसका जन्म हुआ था, ठीक है। इससे के बाद आपका जन्म हुआ है तो आपका शायद इतने मार्क्स लाने पे भी कट ऑफ में नाम ना हो, ठीक है। तो इससे ज्यादा कुछ कंफ्यूज होने वाली बात नहीं, मेन चीज आपकी ये कट ऑफ ही है। क्या ये चीज क्लियर हो गई? ये आपके स्टेट के कोड दे रखे हैं और यहाँ पे आपका रीजन दे रखा है। कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने गलत स्टेट के कोड डाले थे या कुछ और था, तो जिन्होंने स्टेट कोड भरे ही नहीं है उन्हें उनका तो रिजल्ट ही नहीं निकाला SSC ने। और जिन लोगों ने रॉन्ग स्टेट कोड भरे थे और कुछ सही स्टेट कोड भरे थे, तो जो सही स्टेट कोड है उसके हिसाब से प्रेफरेंस बनाई गई है। अगर मैं ओबीसी कैटेगरी की बात करता हूं तो इसमें बिहार की कट ऑफ सबसे ज्यादा गई है, दैट इज 91.44 मार्क्स। अगर ऑल इंडिया की बात करता हूं, अगर हम बात करते हैं आगे, कर्नाटका की मिनिमम कट ऑफ गई है यहाँ पे भी 67.65। दिल्ली की कट ऑफ देखते हैं तो 73.34478 मार्क्स है। छत्तीसगढ़, हरियाणा की कट ऑफ देख सकते हैं 76.266 मार्क्स है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की, तो इसकी जो हमारे पास मैक्सिमम कट ऑफ गई है 78.91 मार्क्स गई है। आप यहाँ पे ऑर्डर वाइज सीक्वेंस वाइज देख सकते हैं। हो सकता है यहाँ पे बिहार नहीं देखा दे रखा तो बिहार में वैकेंसीज ना हो, तो अभी वैकेंसी लिस्ट अगर आप चेक करेंगे जो कि SSC की वेबसाइट पर, उसमें पता चलेगा आपको। और बिहार की इन दोनों रीजन्स में काफी हाई कट ऑफ गई है। इसके पीछे यही रीजन होगा कि बिहार की वैकेंसीज नहीं होगी, बहुत ही मिनिमम वैकेंसीज होंगी बिहार की। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे एससी कैटेगरी की, तो सबसे ज़्यादा कट ऑफ गई है वेस्ट बंगाल की 78.93 मार्क्स। बाकी कैटेगरीज की आप कर्नाटका की मिनिमम है, दैट इज 65.88 मार्क्स कट ऑफ, ठीक है। ये नॉर्मलाइज्ड स्कोर के बेसिस पे होती है, जो नॉर्मलाइज्ड स्कोर आपको मिलेगा तेरह तारीख को, चौदह तारीख को शायद, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे एसटी कैटेगरी की, ये कट ऑफ आप देख सकते हैं सभी रीजन्स की, तो ये 74 से स्टार्ट है, मिनिमम गई है 76.63। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे एक्स सर्विसमैन की, तो केरला रीजन की कट ऑफ फाइव सेवन गई है और बाकी रीजन्स के आप देख सकते हैं ट्वेंटी नाइन तक जा रही है। एक्स सर्विसमैन की हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन वाला पार्ट आ गया है, यहाँ पे कट ऑफ कम होगी, ठीक है। तो यहाँ पे फिर वी एच कैंडिडेट कैटेगरी की कैंडिडेट्स की कट ऑफ आप देख सकते हैं, ओ एच कैटेगरी कैंडिडेट्स की कट ऑफ है और यहाँ पे आपकी वेस्ट बंगाल की कैंडिडेट क्या कहते हैं एच एच कैटेगरी के कैंडिडेट्स की कट ऑफ मेंशनड है और यहाँ पे अदर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स की कट ऑफ। अब बात करते हैं अट्ठारह से सत्ताईस एज ग्रुप के कैंडिडेट्स की, ठीक है। इसमें बिहार रीजन की अगेन मैक्सिमम कट ऑफ गई है अनरिजर्व कैटेगरी से, that is eighty seven point two nine marks. फिर उसके बाद झारखंड हो गया आपका, चंडीगढ़ हो गया, केरला, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, इस तरह से यहाँ पे सभी रीजन्स की आपको ये कट ऑफ दिख जाएगी, ठीक है। डिक्रीजिंग ऑर्डर में तो मिनिमम कर्नाटका की गई है। फिर से ओबीसी कैटेगरी की आप देख सकते हैं 86 मैक्सिमम गई है, जो मिनिमम गई है वो 69 मार्क्स गई है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की मैक्सिमम आपकी हरियाणा की गई है 79.32 और मिनिमम गई है आपकी 69.82 मार्क्स। एससी कैटेगरी की बिहार रीजन की मैक्सिमम गई है और मिनिमम गई है आपकी लक्षद्वीप की। बात करते हैं एसटी कैटेगरी की तो बिहार की मैक्सिमम अगेन और मिनिमम गई है आपकी केरला की अट्ठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में। ओडी ये एच एच कैटेगरी की, ये ये ex serviceman, O H category, V H category और यहाँ पे आपकी अदर पीडब्ल्यूडी एस्पिरेंट्स की कट ऑफ है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ, ये MTS 2020 का रिजल्ट दिखाया, MTS 2019 के रिजल्ट में एक था कि आपके जो कैंडिडेट्स क्वालिफाई किए गए थे टोटल, ठीक है, वो आपके जो 18 से 25 एज ग्रुप है उसमें 84778 थे और जो आपके 18 से 27 एज ग्रुप थे उसमें इतने कैंडिडेट्स क्वालिफाई किए गए थे और उसकी अलग अलग लिस्ट भी निकाली थी। इस बार उन्होंने कोई अलग से लिस्ट निकाली, इसे एक सिंगल लिस्ट निकाली हुई है जिसमें आपको अपना नाम चेक करना है। पिछली बार यहाँ पे दो लिस्ट थी आपकी, 18 से 25 की अलग लिस्ट थी आपकी और 18 से 27 एज ग्रुप की अलग लिस्ट निकाली थी, ठीक है। और इस बार सिंगल लिस्ट है और कैंडिडेट पिछली बार काफी ज्यादा थे, वैकेंसीज भी ज्यादा थी, तो यहाँ पे पिछली बार ये इन दोनों को ऐड करोगे तो एक लाख दस हजार है और बाकी फिर नौ हजार कैंडिडेट्स को और इंक्लूड किया गया था बाद में क्योंकि रिजल्ट में थोड़ी दिक्कत थी, तो एक लाख बीस हजार कैंडिडेट्स टीयर वन को क्वालिफाई करे थे। इस बार सिर्फ चौवालीस हजार कैंडिडेट्स क्वालिफाई करें। तो अगर आप पिछले साल की कट ऑफ को चेक करते हैं और इस साल की कट ऑफ को कंपेयर करते हैं तो वो थोड़ा डिफरेंस जरूर होगा, क्योंकि यहाँ पे कैंडिडेट्स पिछले साल के कंपेरिजन में ओवरऑल अगर मैं देखूँ तो वन थर्ड के आसपास है, ठीक है, जो क्वालिफाई करें। अगर वैकेंसीज देखते हैं आप देखेंगे यहाँ पे three nine seven two vacancies थी इस बार हमारी, ठीक है, वो थ्री एट जीरो जीरो गलत नंबर याद आ रहा था। टोटल अगर आप अट्ठारह से सत्ताईस एज ग्रुप देखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे सेवन जीरो सिक्स वैकेंसीज हैं, अट्ठारह से पच्चीस एज ग्रुप में इतनी वैकेंसीज हैं। बाकी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जो आरटीआई लगा के पता चला था कि two eight one three vacancies income tax department में ही है mts की, जो कि मोस्ट प्रोबेबली आपकी ऐड की जाएंगी इसके अंदर। तो जो टोटल वैकेंसीज बनेगी मे बी फाइनली जब तक आपका रिजल्ट आएगा ये सात हज़ार के आसपास तक आप वैकेंसीज एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, ये मुझे लगता है। बाकी अगर आपने टीयर वन को क्वालिफाई किया तो आप टीयर टू की तैयारी में लग जाएं, ठीक है, ज़्यादा मुश्किल तो नहीं होता, क्वालिफाइंग होता है। और वैसे भी पांच आपके, अब जब से mts का एग्जाम हुआ है टीयर टू का, यही हो रहा है कि पांच लेटर के टॉपिक आते हैं, पांच एस्से के लेटर टॉपिक आते हैं, आपके मल्टीपल लैंग्वेजेस, आप रीजनल लैंग्वेजेस में भी पेपर दे सकते हैं इसका। और सिर्फ एक ही टॉपिक आपको करना होता है जो कि पचास नंबर का होता है और बीस इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स होते हैं शायद अनरिजर्व कैटेगरी के, बीस या साढ़े सत्रह, वो एक बार देख लेना, मैंने वीडियोज बना रखी है उसमें क्लियर हो जाएगा।
अगर मैं बात करता हूँ एग्जाम कब एक्सपेक्टेड है, अभी मार्च चल रहा है, आप अप्रैल मिड में मान के चलें कि टीयर टू आपका करवाया जा सकता है, ठीक है। तो उस हिसाब से आपने कुछ एस्से के टॉपिक, कुछ लेटर्स के टॉपिक प्रिपेयर कर लें। बाकी मैं रिकमेंड करता हूँ अगर एस्से और लेटर में चॉइस आती है आप लेटर ही लिखना, लेटर में आपकी सेफ्टी ज़्यादा रहती है क्योंकि लेटर में फॉर्मेट के भी नंबर होंगे और फॉर्मेट सबको पता होता है, लेटर में ज़्यादा कुछ सोचना नहीं पड़ता। बेसिक चीज़ें, बेसिक लेटर आते हैं जो आप आराम से बचपन से छोटी क्लास की कोई टेंथ क्लास की बुक से भी अगर आप दस बारह लेटर, मतलब लेटर की कोई छोटी सी बुक ले लो टेंथ क्लास की या कोई भी एस सी गुप्ता की भी आती है, उसमें से कुछ गिने चुने लेटर्स आप करके चले जाएंगे तब भी mts Tier-2 में आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा अपडेट था mts की कट ऑफ से रिलेटेड। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर सकते हैं आप। बाकी पूरी तैयारी कॉम्पिटिटिव exams की आप मैथ्स सेक्शन की करना चाहते हैं तो RBE application download करके वहाँ पे आपको मेरा कोर्स मिल जाएगा, वहाँ से आप तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। रिकॉर्डेड वीडियोज होती हैं, ठीक है, कम टाइम में आप अपनी तैयारी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। बाकी ssc cgl examination की तैयारी आपकी जोरों शोरों से चली रही होगी, उसके बाद chsl और फिर उसके बाद mts 2021 एग्जामिनेशन भी आ रहा है। तो Telegram channel पे इन सभी exams की pdfs आपको मिल जाती हैं, तो वहाँ से आप पीडीएफ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। टॉपिक वाइज पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको एप्लीकेशन पे जाना पड़ेगा, ठीक है, वो हल्का सा पेड है, बट अगर हम बात करते हैं जो कंपाइल्ड पीडीएफ है, कम सारी पीडीएफ प्रैक्टिस के लिए Telegram channel पे भी बहुत कुछ अवेलेबल है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी तैयारी में। तो bye bye everyone, take care, जय हिंद।